नमस्कार, आपका स्वागत है। महान आचार्य शुक्र देव ने अपनी नीति में पांच ऐसी बातें बताई है जिन्हें सदा ही गुप्त रखना चाहिए, नहीं तो ये उसके विनाश का कारण बन सकती है। कई बार मनुष्य जाने अनजाने में अथवा भावनाओं के आवेश में आकर अपने जीवन से जुड़ी कुछ ऐसी बातें समाज में बता देता है जो उसके भविष्य को पूरी तरह से बर्बाद करके रख देती है। जैसे मूर्ख एवं भोले भाले पुरुष अपनी सफलता का सारा श्रेय किसी सुंदर अथवा मोहिनी स्त्री को दे देते हैं। स्वयं के सामर्थ्य और बुद्धिमत्ता को तुच्छ समझकर उन्हें यह आभास होने लगता है कि उस स्त्री के कारण ही उसके जीवन का उत्कर्ष हुआ है। वह मोहिनी स्त्री उसके मन पर ऐसे काबू कर लेती है कि वह अपने ज्ञान, अपना बल, अपनी बुद्धिमत्ता और अपनी वीरता को उस स्त्री के चरणों में डाल देता है। ऐसे मूर्ख पुरुष बड़े गर्व के साथ कहने लगते हैं कि वह स्त्री ना होती तो मेरा कुछ भी नहीं होता। वारी नीच, तूने अपने माता पिता, परिवार, गुरु, भाई बंधु एवं पूरे कुल को ही कलंकित कर दिया है। शुक्राचार्य कहते हैं कि मनुष्य को कुछ बातें विचार पूर्वक कहनी चाहिए। एक बुद्धिमान व्यक्ति के मुख से निकली हुई प्रत्येक बात उसके आसपास रहने वाले लोगों के मन पर गहरा प्रभाव डालती है। यदि वह अपनी सफलता का सारा श्रेय किसी मोहिनी स्त्री को दे देता है तो उसके आसपास के लोग भी ऐसी ही किसी मोहिनी स्त्री की राह देखते बैठते हैं जो आकर उनका उद्धार करे। उनके लिए माता पिता एवं परिवार का मोल शून्य हो जाएगा। इसी प्रकार से शुक्राचार्य ने पांच ऐसी महत्वपूर्ण बातों का जिक्र अपनी नीतियों में किया है जिनके विषय में किसी भी बुद्धिमान मनुष्य को दूसरों को नहीं बताना चाहिए, अन्यथा ये उसका विनाश कर सकती है। शुक्राचार्य के अनुसार कोई भी बात कहने से पूर्व निरहंकार होकर स्वयं से वार्तालाप करना चाहिए, अर्थात अपने अहंकार का त्याग करके स्वयं के मन से वह बात कहनी चाहिए और जब वह उचित लगे तभी उसे दूसरों के सामने बोलना चाहिए। बोलते समय अपना मुख प्रसन्न अथवा गंभीर होना चाहिए। हंसते हुए व्यंग्य तरीके से कोई बात ना कहे। परिस्थिति को समझते हुए थोड़े से ही शब्दों में बात करे और सभी पर विश्वास एवं सभी पर शक नहीं करना चाहिए। आइए जान लेते हैं वह कौन सी पांच बातें हैं जो मनुष्य को गुप्त रखनी चाहिए। शुक्राचार्य कहते हैं, न कंचित दात्मनः शत्रुम नात्मनम कस्य चिद्रिपुम प्रकाशयेन्नपमानम न च निस्नेहताम प्रभो। इस श्लोक में उन पांच बातों का वर्णन किया है। आइए जानते हैं। पहली बात, शत्रुता। शुक्राचार्य कहते हैं कि एक बुद्धिमान व्यक्ति को अपने शत्रुओं के विषय में कभी किसी को नहीं बताना चाहिए। यदि आपके मन में किसी के प्रति द्वेष, घृणा है अथवा आप किसी से नफरत करते हैं तो ये बात कभी दूसरों को ना बताएं। यदि आप किसी से नफरत करते हैं और सामने वाला व्यक्ति उसका सम्मान करता है तो वह व्यक्ति आपका सम्मान करना छोड़ देगा और आपको नीच समझेगा। अपने शत्रुओं के विषय में दूसरों को बताने पर भविष्य में वे आपके शत्रुओं का दुरुपयोग आपके विरुद्ध कर सकते हैं, इसलिए अपने शत्रुओं के बारे में कभी दूसरों को ना बताए।
दूसरी बात, मान अपमान। शुक्राचार्य के अनुसार मनुष्य को स्वयं के अपमान के विषय में कभी दूसरों को नहीं बताना चाहिए। अपमान की बात दूसरों को कहने पर आप स्वयं ही दूसरों की नजरों में गिर जाएंगे अथवा स्वयं की प्रशंसा करने पर लोग आपको अहंकारी अथवा मूर्ख समझ सकते हैं। तीसरी बात, विश्वास पात्र व्यक्ति। यदि आप किसी व्यक्ति पर पूर्ण विश्वास करते हैं तो ये बात भी कभी किसी को ना बताए। मैं उस स्त्री की हर बात पर विश्वास करता हूँ, ऐसा कभी दूसरों के सामने ना कहे, अन्यथा उस स्त्री को लालच देकर अथवा झूठ कहकर आपको भी झूठी बात मानने पर विवश किया जा सकता है। इसलिए अपने विश्वास पात्र लोगों की जानकारी कभी दूसरों को ना दे। चौथी बात, पत्नी का चरित्र। एक बुद्धिमान मनुष्य को अपनी पत्नी के चरित्र के विषय में कभी दूसरों को नहीं बताना चाहिए अथवा अपने पत्नी के विषय में कभी दूसरों के सामने बात नहीं करनी चाहिए। कभी भी अपनी पत्नी के गुण, दुर्गुण, उसकी सुंदरता अथवा उसके निजी विचार के विषय में कभी दूसरों से बात ना करे, अन्यथा यह अनिष्ट कारक हो सकता है। लोग आपके और आपके पत्नी के रिश्ते को तोड़ने का प्रयास अवश्य ही कर सकते हैं। पांचवी बात, झूठ। शुक्राचार्य के अनुसार मनुष्य को कभी भी किसी विषय के बारे में जानकारी ना होने पर उसके विषय में कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। झूठ बोलने पर व्यक्ति अपना सम्मान खो देता है। जानकारी न हो तो चुप रहना ही उचित है। झूठ बोलने पर समस्याएं खड़ी हो सकती है। तो दोस्तों, ये थे वह पांच बातें जिन्हें हमेशा गुप्त रखना चाहिए। शुक्राचार्य की नीति पर अपनी राय Comment में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो Like करें, Comment में जय शुक्रदेव अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।